ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। स्वागत है आपका money central में। मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। और दिन की सबसे बड़ी, सबसे ज़रूरी खबरों पर चर्चा से पहले आप देखिए आज कौन सी खबरें चुनी हैं हमने money central के लिए। शुरुआत Monsoon की खबर के साथ करेंगे। Monsoon थोड़ा आगे बढ़ा है, लेकिन बुआई पर इसका क्या असर दिखा है ये जानेंगे money central में। इसके बाद RBI ने माना कि महंगाई से लड़ाई अभी अधूरी है, अभी पूरी नहीं हुई है। आंकड़े कुछ भी कहें लेकिन RBI कुछ और ही सोच रहा है। NHAI कैसे जुटाएगी 60000 करोड़ रुपए? गहरे शक के दायरे में फंसी बीमा कंपनियां, सख्ती करेगा टैक्स डिपार्टमेंट, क्या शक है ये जानेंगे। BYJU'S के भीतर क्या चल रहा है, बड़ी उठापटक है। ऑडिटर ने कहा है कंपनी छोड़ दी है, बड़े-बड़े बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में से लोग जा रहे हैं, क्या चल रहा है इसके भीतर, क्यों बिखर रहा है BYJU'S, ये समझेंगे। और अमेरिका में शुरू हुई अदानी समूह की जांच, अब कौन सी जांच, किस मामले में जांच, क्यों ये जांच ज़्यादा मायने रखती है, ये सब कुछ आज दिन की सबसे बड़ी खबर में अदानी समूह से जुड़ी खबर होगी। चलिए शुरुआत Monsoon के साथ। देरी से आने के बाद Monsoon अब थोड़ा सुधार दिखा रहा है। Monsoon ने आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, झारखंड और बिहार के ज़्यादातर हिस्से को कवर कर लिया है। मौसम विभाग ने अगले 2 से 3 दिन में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी Monsoon के पहुंचने की संभावना जाहिर की है। ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक सामान्य Monsoon के मुकाबले अभी तक 31% कम बारिश हुई है। बारिश में कमी की वजह से देश भर में धान, तिलहन, कपास की बुआई पिछड़ गई है। धान का रकबा करीब 35% पिछड़ा हुआ है, वहीं कपास की खेती 14% पीछे है। तिलहन का रकबा पिछले साल के मुकाबले 3% पीछे चल रहा है, यानी कि सब में हम पिछड़ रहे हैं। सर, Monsoon का वितरण और बुआई की मौजूदा स्थिति क्या बता रही है, क्या संकेत दे रही है?
शुभ, Monsoon को लेकर जो अब सूचनाएं हैं वो उनमें दो तरीके की सूचनाएं। एक तो ये कि Monsoon की जो पूर्वी धारा है, जो पूर्वी हिस्सा हिस्सा है जो बे ऑफ बंगाल से या बंगाल की खाड़ी से उठता है, उसमें थोड़ी प्रगति दिखाई दे रही है। तो उत्तर उत्तर पूर्व भारत के हिस्सों में बारिश दिखती होती दिख रही है। लेकिन वर्षा का जो वितरण हमें मिल रहा है, मौसम विभाग की तरफ से जो जानकारियाँ मिल रही, उसे लेकर गहरी चिंता है। और इसलिए चूँकि Monsoon के मौसम के आमतौर पर साढ़े तीन से चार महीने होते हैं, जिसमें एक महीना पूरा निकलने जा रहा है, जो भीतर के आंकड़े वो बता रहे हैं, इस चार्ट में अगर आप देखें तो आपको दिखाई देगा कि Monsoon की नीली धाराएं धारा जो है वो अब धीमे धीमे बंगाल के ऊपर के हिस्सों में सक्रिय हो रही है। है Monsoon ने नीचे से मराठवाड़ा के हिस्से से ऊपर बढ़ना शुरू किया है, तेलंगाना के हिस्से में भी थोड़ी सक्रियता है। लेकिन इससे आ, सबसे महत्वपूर्ण आंकड़ा जो है वो ये है कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, इन राज्यों में शुभम अभी जो वर्षा की डिफिशियंसी है, जो पानी जो पानी की कमी है, वो अट्ठासी परसेंट, चौरानवे परसेंट, सतहत्तर परसेंट, छाछठ परसेंट और इकतीस परसेंट है। यानी इन इलाकों में तो Monsoon का एक बड़ा आंकड़ा हमें दिखता है कि इकतीस फीसदी सामान्य से कम बारिश हुई है, पर भीतर जाने पर Monsoon का जो क्षेत्रीय वितरण है उस हिसाब से महाराष्ट्र में अट्ठासी परसेंट की का शॉर्टफॉल है। महाराष्ट्र काफ़ी महत्वपूर्ण है, सूखे की दृष्टि से काफ़ी संवेदनशील है। छत्तीसगढ़ धान की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण है भारत में, चौरानवे परसेंट की डिफिशियंसी छत्तीसगढ़ में पानी में अभी तक है। है मध्य प्रदेश में छाछठ परसेंट तिलहन के लिए महत्वपूर्ण है। मध्य प्रदेश तिलहन की खेती के लिए आ, और मध्य प्रदेश के तिलहन उत्पादन से देश में तिलहन की कीमतें प्रभावित होती हैं। उत्तर प्रदेश जो कि धान के की खेती के लिए महत्वपूर्ण है, छाछठ परसेंट की डिफिशियंसी है। पश्चिम बंगाल में इकतीस परसेंट की डिफिशियंसी दिखाई दे रही है पानी बारिश की Monsoon का पहला महीना पूरा होने के बाद। आईएमडी भारत का मौसम विभाग करीब 716 जिलों के आंकड़े जुटाता है। 716 जिलों के आंकड़ों को अगर आप एक साथ मिलाएं तो ऐसा दिखाई देता है कि सैंतालीस परसेंट ऐसे जिले हैं जहां बारिश में कमी दिखाई दे रही है और खरीफ की बुआई का एक चक्र पूरा हो रहा है।
Monsoon में देरी की वजह से देश के जलाशयों में पानी का स्तर घटने लगा है। केंद्रीय जल आयोग की रिपोर्ट कहती है कि इस साल जलाशयों में पानी का स्तर पिछले साल के मुकाबले करीब आठ फीसद कम है। पानी के स्तर में अगर सुधार नहीं हुआ तो भविष्य में इसकी वजह से पानी के पीने के पानी का संकट हो सकता है। साथ में आगे चलकर रबी सीजन की बुआई भी प्रभावित हो सकती है। सर, क्या पता चल रहा है जलाशयों के आंकड़े से?
अब दूसरा आंकड़ा, जिस आंकड़े से रबी की फसल का भविष्य जुड़ा हुआ, जिस पर हमने कल आपको संकेत में चर्चा की थी। Monsoon की बारिश भारत के जलाशयों के लिए प्राण बनकर आती है, क्योंकि अगर बारिश होगी तो जलाशयों में पानी होगा, जिसका असर हमें नहरों की सिंचाई के तौर पर रबी के मौसम के तौर पर दिखाई देगा। भारत में करीब करीब तीन हज़ार दो सौ सड़सठ के आसपास जलाशय और बांधों से जुड़े हुए जलाशय हैं, इनमें के पानी के स्तर में गिरावट हो रही। चूँकि Monsoon का एक महीना बीत चुका है, जलाशयों में पानी के संग्रह की सबसे ज़्यादा ज़रूरत दक्षिण भारत के और मध्य भारत के इलाकों में होती है। वहाँ Monsoon की एक शाखा बहुत कम बारिश करके आगे की तरफ बढ़ चुकी है। तो आंकड़े हमें दिखाई दे रहे हैं कि और जैसे अगर आप आंध्र प्रदेश, तेलंगाना के इलाके में देखें, वहाँ के जलाशय, कर्नाटक के जलाशयों में देखें, महाराष्ट्र के, के जो वाटर रिजर्वायर्स हैं, इनमें पानी के स्तर में काफ़ी तेज कमी दिखाई दे रही है। पिछले साल की तुलना में आठ से दस परसेंट, बारह परसेंट के आसपास है, कहीं कहीं चौदह परसेंट तक की है। महाराष्ट्र में के जलाशयों में, महाराष्ट्र के रिजर्वायर्स में पानी की कमी दस से चौदह फीसदी के आसपास है। अभी हमने आपको कुछ ही देर पहले बताया कि इसी इलाके में Monsoon की सबसे ज़्यादा कमजोरी दिखती है। चौरा अस्सी, अस्सी परसेंट से नब्बे फीसदी के आसपास डिफिशियंसी Monsoon की इन इलाकों में है। यानी अगर अगले पंद्रह दिन में, बीस दिनों में इस इलाके में सामान्य बारिश नहीं हुई या बारिश नहीं हुआ हुई तो इन जलाशयों का पानी और कम होगा और इसका असर हमें रबी की फसल पर दिखाई देगा। जलाशयों के आंकड़े हमें ये भी बत, बता रहे हैं कि आ, सरकार को पानी की आपूर्ति के लिए अगर Monsoon के अगले एक पंद्रह दिन ठीक नहीं होते तो पानी की आपूर्ति के लिए भी व्यवस्थाएं करनी पड़ेंगी।
6 से 8 जून को हुई मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक के मिनट्स जारी हुए हैं। गुरुवार को ये मिनट्स आए। एमपीसी के सभी सदस्यों ने माना है कि दक्षिण पश्चिम Monsoon भारतीय अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने वाले कारकों में अहम होगा। रिजर्व बैंक गवर्नर का कहना है कि अल नीनो की छाया में Monsoon की प्रगति पर नजर रखने की जरूरत है। इसका असर खाद्य महंगाई पर पड़ सकता है। रिजर्व बैंक गवर्नर ने यह भी कहा कि महंगाई को काबू करने का काम अभी आधा ही पूरा हुआ है, यानी अधूरा है ये काम। भले आंकड़े ये बता रहे हों कि महंगाई का जो की जो दर है वो RBI का जो स्तर है, सहनीय स्तर है, उसके करीब है, उसके बीच में है, चार परसेंट के आसपास आ गई, यानी कि जिस लेवल पर लाने का का लक्ष्य होता है उसके आसपास ही है। सहनीय स्तर तो छः परसेंट तक होता है, उससे काफ़ी नीचे। फिर गवर्नर ऐसा क्यों कह रहे हैं कि काम अधूरा हुआ है? सर, क्या संकेत मिल रहा है इस मिनट से?
मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मिनट्स हमेशा आते हैं तो हमें पता चलता है कि ये कमेटी दरअसल सोच क्या रही थी, जो निर्णय आया उस निर्णय के पीछे बाकी लोगों की राय क्या थी, और यही मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाओं का हिस्सा होता है। तीन मेंबर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के ये मान रहे हैं कि अभी inflation का आ, का रिस्क बना हुआ है, जबकि दो आ, दो का मानना था कि inflation में नियंत्रण किया जा सकता है। पर ओवरऑल जो बात अंदर मीटिंग से निकल कर आई उसमें दो बड़े संकेत हमारे लिए आ, आ, मिलते हैं भारत में निवेशकों के लिए, बचतकर्ताओं के लिए और बाजारों के लिए। पहली चीज़ तो ये कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी तक रिजर्व बैंक ने Monsoon के असर को अपनी गणनाओं में शामिल नहीं किया था। अब ये चौंकाने वाली बात है शुभम कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मिनट्स में Monsoon के असर की चर्चा तो दिखती है, पर मॉनेटरी पॉलिसी का का जब अनाउंसमेंट आता है तो उसमें Monsoon की गणना की नहीं थी, उसको उसके बारे में नहीं बताया गया था कि Monsoon का असर क्या होगा, बल्कि माना गया था कि महंगाई की नियंत्रण में है और चीज़ें बेहतर हैं, और, और ये भी कहा गया था कि आने वाले समय समय में में इस अर्थव्यवस्था में नियंत्रण रहेगा। इसका मतलब यह है कि कमेटी के भीतर की चर्चाओं में सूखे की संभावना, Monsoon के असर, के असर की आशंकाएं मौजूद थीं, और अब उसमें बाहर निकल कर आ रहा है कि रिजर्व बैंक गवर्नर ने भी कहा है कि महंगाई की लड़ाई अभी पूरी नहीं हुई है। और इस खतरे का भी संकेत हमें इस बैठ इस बैठक के मिनट्स में मिलता है कि खाद्य महंगाई पर, पर दबाव बनने वाला है और बढ़ रहा है। हमें गेहूं की कीमतों को में बढ़ोतरी लगातार दिख रही है जो कि अभी सामने दिखाई देती है। तो पहला तो संकेत ये। दूसरा, रिजर्व बैंक गवर्नर ने इस मीटिंग में यह भी कहा कि महंगाई की लड़ाई अभी पूरी नहीं हुई है। इसका मतलब ये कि एक तो जो जो फैसले लिए गए थे उनका क्रियान्वयन, रेपो रेट में जो बढ़ोतरी के फैसले थे उनका क्रियान्वयन नहीं हो पाया, और दूसरी चीज़ ये कि अगले कुछ महीने अभी और महंगाई की लड़ाई से जूझना होगा, यानी ब्याज दरों में कमी की कोई गुंजाइश बनती नहीं दिखाई देती। बढ़ोतरी होगी कि नहीं होगी ये पता नहीं, लेकिन अगर Monsoon का असर खराब रहा तो महंगाई के के मोर्चे पर रिजर्व बैंक को अपना सारा साजो सामान लेकर फिर आगे डटना होगा। यानी अगले अगला छः महीने तक का समय, छः से सात महीने तक का समय ऊंची ब्याज दरों में रहने वाला है। एफडी के रेट ऊंचे रहेंगे बैंकों में।
कोयले की कीमत को लेकर एक बड़ा फैसला है जिस पर विचार चल रहा है। दरअसल देश की दिग्गज कोयला कंपनी का की कोल इंडिया के मैनेजमेंट की तरफ से एक बयान आया। बयान में कहा गया कि कंपनी इस तरीके की व्यवस्था पर काम कर रही है कि भविष्य में कोयले की कीमत को महंगाई की दर से जोड़ दिया जाए, जैसे जैसे महंगाई बढ़े कोयले की कीमत भी बढ़ती जाए। उन्होंने कहा कि कोयले की कीमतों में अचानक बढ़ोतरी रोकने के लिए हम इस व्यवस्था पर काम कर रहे हैं। हालांकि बिजली तैयार करने के लिए जिस कोयले का इस्तेमाल होता है उसकी कीमत घरेलू स्तर पर पिछले पाँच वर्षों से नहीं बदली है। कोयले की कीमतों में अगर बढ़ोतरी होती है तो निश्चित सी बात है हमारे घर, आपके घर पहुंचने वाली बिजली के भी महंगे होने की आशंका बढ़ जाती है। सर, इस व्यवस्था का असर क्या होगा?
ये पहली बार ऐसी व्यवस्था आई क्योंकि कोयले की कीमतें भारत में कंट्रोल्ड हैं। कोल इंडिया भारत की मोनोपोली है कोयला उत्पादन में, वही कोयले की कीमतें तय करती जिस बाजार में, जिस पर बाजार में कीमतें तय होती। कोल इंडिया लगातार इस बात के दबाव में रहती है कि उसे कीम, आ, उसे कीमत बढ़ाने की छूट मिले।
लंबे पॉज आते हैं, दो साल तीन साल के पॉज आते हैं, जिसके बाद कोल इंडिया अपनी कीमतों में बढ़ोतरी कर पाती है। और अब कम इस भारत की सबसे बड़ी कंपनी का कहना है कि इसकी कोयले की कीमतों की इंडेक्स इंडेक्सिंग कर दी जाए, एक तरह से inflation इंडेक्सिंग कर दी जाए, महंगाई के साथ साथ इनकी कीमत बढ़नी चाहिए। इसमें सबसे ज़्यादा जो चिंता कोल इंडिया के इस पूरे बयान में भीतर से निकलती है, खबरों के बीच में से जो बिटवीन the lines निकलती है, वो बिजली घरों को लेकर है। क्योंकि बिजली घरों को कोल इंडिया सत्ता सत्रह परसेंट से अट्ठारह परसेंट की कम कीमत पर कोयला बेचती है। सामान्य जो उद्योग हैं, स्टील या मेटल उद्योग, उनको जो कोयला मिलता है उससे सस्ता कोयला बिजली कंपनियों को बिजली उत्पादन के लिए मिलता है। और वहीं कोल इंडिया को शायद सबसे ज़्यादा नुकसान भी होता है बाजार की कीमतों से कम कोयला बेचने में। लेकिन आ, इस आ, ये इस प्रस्ताव को बिजली घर स्वीकार करेंगे, बिजली घरों के आगे खड़ी हुई बिजली वितरण कंपनियां स्वीकार करेंगी, इसमें मुश्किल है, क्योंकि अगर कोल इंडिया महंगाई के साथ कोयले की दरें बढ़ना शुरू हुई तो भारत में फिर बिजली भी महंगी होगी और बिजली के बिल भी बढ़ते जाएंगे।
रेटिंग एजेंसी फिच ने चालू वित्त वर्ष यानी 2023-24 के लिए भारत के जीडीपी वृद्धि अनुमान में बढ़ोतरी करी है। इसको बढ़ाकर 6.3% कर दिया गया है। इससे पहले अनुमान था 6% का। मार्च में फिच ने महंगाई, ऊंची ब्याज दरें और कमजोर वैश्विक मांग के मद्देनजर 23-24 के वृद्धि अनुमान में कटौती की थी। तब 6.2% से घटाकर इसे 6% कर दिया गया था। अब लौट के फिर छह परसेंट, छह दशमलव तीन परसेंट कर दिया गया। सर, नजरिया क्यों बदल गया तीन ही महीने में?
अब फिच को ये दिखाई दे रहा है, फिच ने दो चीज़ें इसमें महत्वपूर्ण ढंग से उल्लिखित की हैं। हालांकि आंकड़ा वही है जो पहले से मौजूद था, बीच में थोड़ी कमी आई थी, लेकिन अभी इस आंकड़े में हो सकता है कि Monsoon के असर के कारण बदलाव है। फिच ने दो चीज़ें देखी हैं कि एक तो महत्वपूर्ण ये कि जो पीएमआई के आंकड़े बीच बीच में आए हैं तीन महीने के, जो बता रहे हैं कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में रिकवरी दिखाई दे रही है, और दूसरा जो क्रेडिट की ग्रोथ रेट है, जो क्रेडिट का ऑफटेक है, वो तेज़ी से बढ़ा है, यानी कर्ज की मांग तेज़ी से बढ़ी है। हालांकि कर्ज की मांग में अनसिक्योर्ड लोन का बड़ा हिस्सा है, रिजर्व बैंक इस पर चिंतित भी है, पर फिच ने इन दो ट्रेंड्स के आधार पर यह माना है कि भारत की आर्थिक विकास दर छः दशमलव तीन फीसदी के आसपास रहेगी, लेकिन अभी सारे आंकड़े छः दशमलव पाँच फीसदी के निचले हिस्से में ही केंद्रित हैं। ज़्यादातर आंकड़े बता रहे हैं कि दो हज़ार तेईस चौबीस में भारत की आर्थिक विकास दर छः दशमलव पाँच फीसदी से नीचे रहने वाली है।
कर्ज में दबी NHAI अगले 3 से 5 वर्षों में बाजार से 60,000 करोड़ रुपए जुटाने की योजना बना रही है। ये पैसा कैसे जुटाया जाएगा? ये पैसा अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट के सिक्योरिटाइजेशन से जुटाया जाएगा। इस प्रोसेस में होता क्या है? इस प्रोसेस में NHAI को प्रोजेक्ट के बदले एक अपफ्रंट राशि मिल जाती है और इसका भुगतान उसे किश्तों में टोल की आय के जरिए करना होता है। इस संबंध में एक प्रस्ताव cabinet committee on economic affairs के पास पहुंच गया है। सर, कौन से प्रोजेक्ट सिक्योरिटाइज किए जाएंगे?
NHAI गहरे संकट में है, कर्ज के बोझ में दबी हुई है। अब सड़कें बनाने के लिए पैसा भी नहीं है, बजट से से फंड्स में भी कटौती हुई है, ये बात हम आपको बता चुके हैं। हैं NHAI ने चार ऐसे प्रोजेक्ट चुने हैं जिन प्रोजेक्ट्स को पर पैसा को सामने रखकर पैसा जुटाया जाएगा। इसमें एक विशाखापत्तनम रायपुर का स्ट्रेच है, दूसरा दिल्ली अमृतसर कटरा जम्मू वाला स्ट्रेच है, अमृतसर और जामनगर का एक स्ट्रेच है और एक चेन्नई बेंगलुरु हाईवे है। ये प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिन जो प्रोजेक्ट अभी बन रहे हैं, तैयार हो रहे हैं, इन्हें एक स्पेशल पर्पस व्हीकल में बदला जाएगा और इन प्रोजेक्ट्स को एसेट मानकर गिरवी रखा जाएगा बैंकों के सामने, निवेशकों के सामने, और वो इन प्रोजेक्ट्स के की गारंटी पर और इनसे मिलने वाले रेवेन्यू की गारंटी पर NHAI को 60000 करोड़ रुपए का लोन देंगे या फंडिंग करेंगे और उस फंडिंग से NHAI इन प्रोजेक्ट्स का इंप्लीमेंटेशन करेगी। अब देश की सबसे बड़ी जो सड़क निर्माण कंपनी है उसकी स्थिति ये हो गई कि उसको अपनी परियोजनाओं को, को सामने रखकर ही फंड मिल पा रहे हैं और ये स्थिति NHAI, NHAI के कर्ज में डूबे होने के कारण हुई है, क्योंकि NHAI को सरकार ने पिछले दो साल से कर्ज उठाने से रोक दिया है। हम लोग विस्तार से इस पर NHAI के भीतर क्या चल रहा है इकोनॉमिकम में इस पर विस्तार से चर्चा कर चुके हैं। आप जानना चाहते हो, फिर से जानना चाहते हो कि NHAI किस संकट में है, तो एक, वो इकोनॉमिकम आप Money9 की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं।
हाँ, टोल बड़ी या सड़क, इस तरीके का उसका टाइटल था। आप जाइए और इकोनॉमिकम में जानिए कि NHAI को ये मर्ज जो पूरा लगा इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी। जीएसटी से जुड़ी बड़ी अनियमितताओं के बीच इंश्योरेंस कंपनियों पर टैक्स डिपार्टमेंट सख्त कार्रवाई की तैयारी कर रहा है। टैक्स डिपार्टमेंट फर्जी इनपुट टैक्स क्रेडिट के मामले में इंश्योरेंस कंपनियों के खाते खंगालेगा। हाल ही के दिनों में कंपनियों पर हुई कार्रवाई से में टैक्स चोरी के कई बड़े मामले सामने आए थे। सर, इतने शक क्यों बढ़ रहे हैं बीमा कंपनियों पे?
अब बीमा कंपनियां जीएसटी के दायरे में और जीएसटी की जांच के दायरे में लगातार संदिग्ध होती चली जा रही हैं और अब बीमा कंपनियों की जीएसटी ऑडिट की तैयारी की जा रही है। इसकी दो बड़ी वजह है कि बीमा कंपनियां, कंपनियां अपने वित्तीय कारोबारों में कई तरीके की सेवाओं का इस्तेमाल करती हैं और कई तरीके से भुगतान करती हैं। इसमें आ, आ, बीमा कंपनियां टैक्स वसूलती भी हैं, आ, इनपुट टैक्स क्रेडिट भी लेती हैं, रिफंड्स के भी क्लेम होते हैं और तमाम बड़े एजेंट नेटवर्क का इस्तेमाल होता है। और इसमें कई जगह इनपुट टैक्स क्रेडिट लिया जाता है क्योंकि बीमा कंपनी में, में सर्विसेज पर मिलने में, में जो सर, जो सर्विस टैक्स है उसका क्रेडिट वसूला जाता है। टैक्स रिटर्न को देखते हुए जीएसटी विभाग को के अधिकारियों को यह लगता है कि बहुत सारे बिजनेसेस में बीमा कंपनियों के ट्रांसपेरेंसी नहीं है। और इससे पहले भी आपको याद होगा कि बीमा कंपनियों के कामकाज को लेकर टैक्स विभाग अलग-अलग जांच में जुटा हुआ था पहले से ही, और कई सारे ऐसे डॉक्यूमेंट जीएसटी डिपार्टमेंट को मिले हैं जिनमें टैक्स की, इनपुट टैक्स क्रेडिट की खामियां, गड़बड़ियां या कहीं हद तक कुछ हद तक चोरी भी पाई गई है। और इसलिए अब बीमा कंपनियों के फिनेंशियल्स की, उनके वित्तीय कामकाज की, उनके इनकम टैक्स डेटा की, उनके साथ काम करने वाले एजेंटों के कामकाज के डेटा का विस्तार से ऑडिट किया जाएगा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमेरिका यात्रा के बीच डब्ल्यूटीओ के मोर्चे पर बड़ी खबर आ रही है। भारत और अमेरिका की सरकारें कुल छह मुद्दों को डब्ल्यूटीओ से बाहर निपटाने पर सहमत हो गई हैं, यानी कि अदालत में मत लड़िए, आपस में निपट लीजिए। छह मुद्दे ऐसे हैं जिन पर सहमति बन गई है। अमेरिकी ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव के ऑफिस से जारी स्टेटमेंट में ये बात कही गई है। इसके साथ भारत अमेरिका से आयात होने वाले कुछ उत्पादों पर ड्यूटी हटाने पर भी सहमत हुआ है। ये ड्यूटी दरअसल जवाबी कार्रवाई में लगाई गई थी, ऐसी ड्यूटीज़ थी जिनको क्योंकि आपने मामले सुलटा लिए तो हम ड्यूटी हटा लेते हैं, ऐसा समझौता है। सर, किन किन चीज़ों पर समझौता हुआ है?
हमने प्रधानमंत्री की यात्रा से पहले money central में आपसे कहा था कि सबसे महत्वपूर्ण घटनाक्रम इस पूरे घटनाक्रम में देखने वाला होगा कि भारत और अमेरिका के बीच कोई बड़े नए व्यापारिक समझौते हों या ना हों, पर ये जो विवाद हैं इनको हल करने की कोशिश हो जान होनी चाहिए और उस दिशा में सफलता मिलती दिखाई दे रही है। पाँच छः महत्वपूर्ण मुद्दे हैं। इसमें कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिसमें अमेरिका ने भारत को डब्ल्यूटीओ की अदालत में डब्ल्यूटीओ का जो डिस्प्यूट मैकेनिज्म है उसमें कटघरे में खड़ा किया था और कुछ मामलों में भारत ने अमेरिका पर को डिस्प्यूट के, के कटघरे में खड़ा किया था। दोनों देश एक दूसरे से डब्ल्यूटीओ की अदालत में गहरे विवादों में फंसे हुए हैं और दोनों ने एक दूसरे देशों ने एक दूसरे के ऊपर, खासतौर से अमेरिका ने भारत के ऊपर 2017-18 के बाद कई तरीके की पीनल ड्यूटी, दंडात्मक शुल्क लगा रखे हैं, जिसमें कि ट्रंप के एरा में भी, ट्रंप के दौर में भी शुल्क लगाए गए थे। जो मामले निपटाए गए हैं उनमें एक मामला दो हज़ार अट्ठारह का है, जब 2018 में अमेरिका ने भारत में स्टील और एल्यूमिनियम प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स के के इंपोर्ट्स पर, भारत में उनके इंपोर्ट्स पर 25 परसेंट की और 10 परसेंट की स्पेशल इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी थी। इसके अलावा अमेरिका ने करीब 28, जब अमेरिका ने किया तो 2019 के जून में भारत ने 28 ऐसे प्रोडक्ट थे जो अमेरिका से आते थे उन पर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी थी। इनमें दालें थीं, इनमें रेजिन्स थे, इनमें एप्पल्स थे, कुछ और डायग्नोस्टिक सामान था, इस पर भारत ने ड्यूटी बढ़ा दी थी। इसके अलावा स्टील से जुड़े हुए, ऑटोमोबाइल से जुड़े हुए भी कई सारे मामले हैं जिनमें भारत और अमेरिका विवाद में उलझे थे। अब अमेरिकन ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव की तरफ से ये संकेत दिए गए हैं कि ये मामले सुलझ गए हैं, कम से कम कुछ मामलों में विवाद अब खत्म होता दिखाई दे रहा है।
सर, स्टारलिंक के भी भारत आने की कुछ चर्चा गर्म है, क्या उम्मीद है आ पाएगी?
स्टारलिंक की स्टारलिंक एलन मस्क की कंपनी है। आ, इस तरीके की चर्चा एलन मस्क की प्रधानमंत्री से मुलाकात के बाद आ, मीडिया के बीच में आई कि स्टारलिंक भारत में आना चाहती है, आ, लेकिन स्टारलिंक के भारत में आने का विरोध भारत की टेलीकॉम कंपनियां कर रही हैं। स्टारलिंक एक ब्रॉडबैंड इंटरनेट सर्विस है जो सैटेलाइट के जरिए इंटरनेट को बीम करती है। भारत में जो सबसे बड़ी और प्रमुख कंपनी है रिलायंस जियो, इसको अपोज कर रही है, इसके पक्ष में नहीं है। भारत सरकार की तरफ से भी स्टारलिंक के पुराने प्रयोगों में भी हमें सुरक्षा संबंधी समस्याएं पाई गई हैं। अभी स्टारलिंक रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर भी कई कुछ चर्चाओं में, में सवालों के घेरे में थी, लेकिन अगर भारत की कंपनियां इसका विरोध करेंगी तो फिर स्टारलिंक के लिए भारत आना मुश्किल होगा। एलन मस्क की दोनों कंपनियां स्टारलिंक और टेस्ला दोनों भारत आने की में इच्छुक हैं। एक के आने का विरोध मुकेश अंबानी की कंपनी जियो ने किया है और दूसरे के आने का विरोध टेस्ला टेस्ला के आने का विरोध मर्सिडीज़ ने किया है। मर्सिडीज़ ने कहा है कि टेस्ला को भारत में लाने में ऐसा ना हो कि मौजूदा कंपनियों के साथ पक्षपात किया जाए, क्योंकि वो उन कंपनियों ने पहले से भारत में निवेश कर रखा है।
<clears throat> देश की दिग्गज IT company TCS में बड़े घोटाले का खुलासा हुआ है। कंपनी में नौकरी दिलाने के बदले भारी भरकम कमीशन लेने का मामला सामने आया है। इस पूरे मामले का खुलासा एक विसल ब्लोअर की ओर से किया गया। आरोप यह है कि कंपनी के बड़े अधिकारी स्टाफिंग कंपनियों से वर्षों से नौकरी दिलाने के बदले मोटा कमीशन ले रहे थे। कमीशन की राशि भी बहुत बड़ी है, सौ करोड़ रुपए तक बताई जा रही है। सर, क्या पूरा मामला है, कैसे लिया जाता था ये कमीशन?
टीसीएस जैसी बड़ी कंपनी की साख के लिए ये बेहद पे, पे बड़ा दाग है जो खुलकर अब सामने आया और इसमें बड़े अधिकारियों को हटाया भी गया। मामला कुछ ऐसा था कि टीसीएस की जो रिसोर्स मैनेजमेंट ग्रुप है, उसके ग्लोबल हेड के बारे में बताया जाता है कि वो नौकरियाँ दिलाने वाली जो कंपनियाँ हैं, जिनको स्टाफिंग कंपनियाँ कहते हैं, जिनके जरिए कंपनियाँ हायरिंग करती हैं, उनसे लंबे समय से रिश्वत ले रहे थे और उनके तरफ से भेजे गए जो अभ्यर्थी थे, उनकी तरफ से भेज से जो अपॉइंट किया गया वर्कफोर्स था, उसको हायर करने में कंपनी के जो रिक्रूटमेंट या उसके सेवायोजन के पैमाने थे उनमें समझौता करते थे। और इस बात की एक लंबी जांच हुई। टीसीएस की एक सिक्योरिटी कमेटी थी, उस कमेटी ने, चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी कमेटी ने उसकी जांच की और ये पता चला कि कंपनी के रिक्रूटमेंट डिवीज़न में रिश्वत ली जाती थी। उसके टीसीएस जैसी बड़ी कंपनी के रिक्रूटमेंट डिवीज़न में रिश्वत ली जाती थी और रिश्वत लेकर कम, आ, लोगों को हायर किया जाता था। इसके बाद कंपनी ने अपने बड़े अधिकारियों को हटा दिया है। इसमें भी जो रिक्रूटमेंट डिवीज़न के कई सारे आ, सारे लोग हैं। इसमें ख़ासतौर से आ, कुछ बड़े अधिकारी हैं जो कि जो कि टीसीएस में काफ़ी उच्च पदों पर रहे हैं। टीसीएस की साख के लिए ये आ, ये मा, मामला और ये ये घोटाला घोटाला टीसीएस की साख पर दाग जैसा लग रहा है।
एडटेक कंपनी BYJU'S में भी संकट बढ़ता जा रहा है। ताजा मामला यह है कि कंपनी के फाउंडर बायजू रविंद्रन के साथ कुछ मामलों पर मतभेद होने की वजह से बोर्ड के कुछ सदस्यों ने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने वालों में कंपनी के ऑडिटर डिलाइट के डिलाइट भी है। बोर्ड के सदस्य तीन अन्य सदस्यों ने भी इस्तीफा दिया, उनमें जीवी रविशंकर, विवियन बू और रसेल डेसन स्टॉक शामिल हैं। BYJU'S के बोर्ड में अब BYJU'S रविंद्रन, दिव्या गोकुलनाथ और रिजू रविंद्रन रह गए हैं। बता दें, दिव्या गोकुलनाथ BYJU'S रविंद्रन की पत्नी है। हालांकि जो इस्तीफे हुए हैं, जो लोग उन्होंने छोड़ा है, इसकी पुष्टि अभी कंपनी की ओर से नहीं की गई है। सर, क्या हो रहा है ये BYJU'S के अंदर?
BYJU'S में क्या हो रहा है ये सिर्फ इस एक खबर से अंदाज लगाया जा सकता है कि कंपनी के ऑडिटर ने कंपनी को छोड़ दिया है, जिसके ऊपर कंपनी के खातों की, की पारदर्शिता सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी थी। और ये माना जा रहा है कि BYJU'S के कामकाज के अंदर पारदर्शिता नहीं थी और उसे रिजल्ट अपने डिक्लेयर करने में, अपने वित्तीय नतीजों को सामने लाने में देरी हो रही थी। आ, सरकार की हाल फिलहाल की सख्ती, सेबी की और RBI की सख्ती के बाद ऑडिटर्स अपने आप को इस मामले से दूर रखना चाहते हैं, तो डेलाइट ने वहाँ से, से इस्तीफा दे दिया है। आ, इसके आ, तुरंत बाद ऐसा पता चला है कि BYJU'S ने बीडीओ को एक नया ऑडिटर अपॉइंट किया है और उस ऑडिटर के साथ काम करने की तैयारी की जा रही है। BYJU'S में पिछले एक साल से लगातार तार गहरे संकट हैं। कंपनी लड़खड़ा रही है, कई मोर्चों पर लड़खड़ा रही है। कंपनी का वैल्यूएशन कभी बाईस बिलियन डॉलर हुआ करता था, जो अब घट के केवल आठ दशमलव चार बिलियन डॉलर हो चुका है। कर्ज के माम कर्ज में डिफ़ॉल्ट कर चुकी है और अदालत में लड़ रही है। कर्मचारियों की संख्या घट घटाई जा रही है, छटनी हो रही है, नए इन्वेस्टमेंट नहीं मिल रहे हैं, कर्ज के सहारे चलाने की कोशिश की जा रही है। बट ऑडिटर्स का निकलना इस बात का संकेत है कि कंपनी में बहुत कुछ पाक साफ नहीं है। भारत के एडटेक क्षेत्र की ये सबसे बड़ी कहानी थी, सबसे चमकता चमकती हुई कहानी थी। उसके ऊपर छापे भी पड़ चुके हैं। BYJU'S का में अभी कुछ और अंदर से रहस्य शायद निकल कर सामने आएंगे, जिस तरह से डायरेक्टर्स ने भी इस्तीफा दिया है और ऑडिटर्स भी उससे अलग हो रहे हैं। अब लोगों की निगाहें इस बात पर हैं कि BYJU'S के नतीजे क्या कहते हैं। अब जो BYJU'S अपने रिजल्ट्स डिक्लेयर करेगी उससे पता चलेगा कि कंपनी की वित्तीय स्थिति कैसी है।
अब आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबर की तरफ। शुक्रवार के कारोबार में यानी आज भारतीय शेयर बाजार में अदानी समूह की कंपनियों में ताबड़तोड़ बिकवाली देखने को मिली। 10 की 10 कंपनियां लाल निशान में। गिरावट इतनी गहरी कि फ्लैगशिप कंपनी सात फीसद से ज़्यादा की गिरावट के साथ कारोबार कर रही थी। बंद हुई जब तो सात फीसद से ज़्यादा की गिरावट थी। इसके अलावा अदानी ट्रांसमिशन में छः परसेंट की गिरावट, एनडीटीवी चार परसेंट की गिरावट, अंबुजा सीमेंट साढ़े तीन परसेंट, अदानी विलमेर साढ़े तीन परसेंट, यानी कि सभी जगह दो से लेकर आठ परसेंट तक की, सात परसेंट तक की गिरावट थी। इस गिरावट की वजह से मार्केट में जो कुल मार्केट कैप था ग्रुप का दस लाख करोड़, उससे नीचे खिसक गया। कुछ दिन पहले आपने सुना होगा कि फिर से हम दस लाख करोड़ ग्यारह लाख करोड़ के ऊपर निकल गए थे, लेकिन अब फिर दस लाख करोड़ के नीचे का समूह रह गया adani group. अब ये गिरावट आई क्यों, ये बिकवाली दिखी क्यों? इस बिकवाली के तार जुड़े अमेरिका की एक जांच से माने जा रहे हैं। गिरावट की वजह माना जा रहा है अमेरिका से आई उस खबर में जिसमें यह कहा गया है कि अमेरिका की अथॉरिटी adani group की ओर से अमेरिकी निवेशकों को दिए गए प्रेजेंटेशन की इंक्वायरी कर रहा है। प्रेजेंटेशन में क्या बताया था आपने अमेरिका के निवेशकों को, इस इंक्वायरी में ये जानने की कोशिश की जा रही है। इसके तार कहां से जुड़ रहे हैं? हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से, क्योंकि उसमें यह कहा गया था कि विदेशी कंपनियों की मदद से कंपनी शेयरों में के भाव में हेराफेरी करती है, ऐसे आरोप लगाए थे उस रिपोर्ट में। क्या पूरा मामला है सर ये?
शुभम, ये बेहद कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लिकेटेड मामला <clears throat> अडानी समूह के लिए बनता हुआ दिख रहा है अमेरिका में, और इसके कई सारे आयाम हैं जिसका असर अडानी समूह की साख पर दिख रहा है। बाजार ने आज इसी वजह से तेज रिएक्शन किया, बाजार में इतना तेज रिएक्शन आया। हुआ ये कि अडानी समूह अब अपने अपनी इक्विटी बेचकर दोबारा पैसा जुटाने की कोशिश कर रहा है। एफपीओ असफल होने के बाद तमाम घटनाक्रम आपने देखा था। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में अडानी समूह में कॉर्पोरेट गवर्नेंस के गंभीर आरोप लगाए गए थे, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के उल्लंघन के। आपको पता है कि उसकी जांच RBI की कमेटी ने भी की और सेबी भी उस मामले की जांच कर रहा है, जिसमें सेबी ने RBI से सेबी ने सुप्रीम कोर्ट से समय भी मांगा है। इस बीच में जो ब्रुकलिन का अटॉर्नी ऑफिस है उसने उन निवेशकों को नोटिस भेजे हैं जिनको कि अमेरिका में सपोनिया कहा जाता है, सम्मन कहा जाता है, उन्हें नोटिस भेजे और उनसे ये कहा है कि अडानी समूह ने आपको कंपनी के बारे में क्या बताया था, अभी तक क्या बताया है, कि आप उसमें अगर निवेश कर रहे हैं, निवेश कर चुके हैं तो उस बारे में बताया जाए कि उन आप में क्या, कि कंपनी के भीतर क्या हो रहा है। माजरा दरअसल ये है कि जो ब्रिटेन का अटॉर्नी ऑफिस है वो जानना चाहता है कि अडानी समूह पर जो आरोप लगे हैं उसकी सफाई में अडानी समूह ने निवेशकों को क्या कहा है और क्या वो निवेश करने जा रहे हैं वापस दोबारा इस कंपनी में जिसके जो जांच के दायरे में है भारत में भी और जिसके कामकाज के ऊपर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में सवाल उठाए गए थे। अब ये कुछ इस तरीके का घटनाक्रम है जिसमें कि जिस घटनाक्रम के बाद अडानी समूह की भविष्य की विस्तार योजनाओं पर, भविष्य की निवेश योजनाओं पर खतरा मंडराता दिख रहा है और इस वजह से हमने शेयर बाजार में आज काफ़ी तेज गिरावट देखी। और अडानी समूह की तरफ से कहा गया कि उन्हें नहीं पता कि निवेशकों को कैसे समन भेजे गए हैं, लेकिन इस खबर का को, को ने बाजार में अडानी समूह को लेकर एक नया पैनिक, एक नए किस्म की, की घबराहट शुरू की।
ठीक है, सम्मन भेजे गए निवेशकों को रेगुलेटर की तरफ से, ये है मामला। सर, इस जांच का मतलब क्या है अब?
इस जांच का मतलब यह है क्योंकि खबर इसके साथ यह भी थी कि एक तो अमेरिका का अटॉर्नी या अमेरिका का कानूनी विभाग परोक्ष रूप से अडानी के मामले की जांच शुरू कर रहा है, है ऐसा लगता है। दूसरी बात खबर यह भी थी कि अमेरिका का जो सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन है, एसईसी जिसको बोलते हैं, जो जो भारत में सेबी का का काउंटर पार्ट है अमेरिका में, जैसा कि भारत में सेबी है, वो भी अब इस मामले में जांच में आगे आ रहा है। यानी आप बाजार के नज़रिए से स्पष्ट रूप से देखें तो ऐसा लगता है शुभम कि अडानी के पूरे कामकाज की जांच अमेरिका में शुरू हो गई है। और अमेरिका में शुरू होने का मतलब अमेरिका क्यों इसकी जांच कर रहा है? क्योंकि अमेरिका के निवेशकों का पैसा अडानी समूह में निवेश हुआ है, इसलिए इसकी जांच शुरू हो गई।
लगा
और ये अपने आप में काफ़ी बड़ी बड़ा घटनाक्रम है अडानी समूह के स्टॉक्स को लेकर। इसकी ये घटना, ये पूरा मामला आज सुबह खुला है और ये एक डेवलपिंग स्टोरी है, इस पर हमारी नज़र लगातार बनी हुई है कि इसमें और भी आगे क्या स्पष्टीकरण आते हैं।
क्या आपको लगता है समूह पर असर पड़ेगा आगे की भविष्य योजनाओं पर?
अब जो सबसे बड़ी चर्चा ये है कि अडानी समूह अब, अब ऐसा लग रहा था कि तूफान थम रहा है, गर्द बैठ रही है, कर्ज कम करने की कोशिश में अडानी समूह पंद्रह सोलह हज़ार करोड़ रुपए, अठारह हज़ार करोड़ रुपए की नई उगाही करने की या नई इक्विटी जुटाने के प्राइवेट प्लेसमेंट की कोशिश कर रहा था एफपीओ की असफलता के बाद। ऐसा माना जा रहा है कि अगर इस तरीके की कोई जांच शुरू होती है तो अमेरिका के निवेशक फिलहाल अमेरिका अडानी समूह में निवेश से हिचकेंगे। आपको याद होगा कि अडानी समूह में इन तारे साझे संकटों के बाद भी अमेरिका के एक बड़े निवेश फंड की ने बड़ा निवेश किया था, था अडानी समूह में इस बीच में। अब जबकि अमेरिका जहां से सबसे ज़्यादा पूंजी आती है, वहां के निवेशकों को अगर वहां के नियामक, वहाँ के कानूनी विभाग नोटिस देकर ये पूछ रहे हैं कि अडानी समूह के भीतर क्या चल रहा है, तो इसका असर उस पूरे कार्यक्रम पर पड़ेगा जो निवेश कार्यक्रम अडानी समूह अब लेकर आ रहा है और जिसके जरिए पूंजी जुटाई जाएगी और पूंजी जुटाने के बाद कर्ज चुकाने की कोशिश की जाएगी, यानी पहिया फिर दोबारा दूसरी दिशा में घूमेगा। क्या निवेशक इसके बाद भी अडानी समूह की इस प्राइवेट प्लेसमेंट की प्रक्रिया में हिस्सेदारी लेंगे या सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन अडान निवेशकों को अडानी समूह के मामले में कुछ और बातें बताएगा, बोलेगा, इस पर हमारी निगाह बनी रहेगी। पर यह घटनाक्रम अगले हफ्ते भी अडानी समूह के स्टॉक्स को हिलाता रहेगा, ऐसा लगता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं money central झटपट की तरफ। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में नेचुरल गैस की कीमतों में गिरावट के बाद भी मई के दौरान देश में नेचुरल गैस का आयात गिरा है और इसकी वजह से नेचुरल गैस की खपत 12% से ज़्यादा कम हुई है। मई के दौरान नेचुरल गैस के आयात में 24% की गिरावट आई है। नेचुरल गैस के आयात में ऐसे समय में गिरावट देखने को मिल रही है जब वैश्विक बाजार में भाव में तेज गिरावट है और घरेलू स्तर पर उत्पादन में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। अगर आपने अब तक पुरानी और नई टैक्स प्रणाली में से किसी एक का चुनाव नहीं किया है तो ये खबर आपके काम की है। सीबीडीटी ने यानी कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने कंसल्टेंट और प्रोफेशनल को टैक्स रिजीम चुनने के लिए नए नियम जारी किए हैं। विभाग ने वित्त वर्ष 2023-24 से टैक्स स्लैब में कुछ बदलाव कर नई टैक्स रिजीम को डिफॉल्ट के रूप में रखा था। अगर आप पुरानी स्कीम को चुनना चाहते हैं, अपनाना चाहते हैं, तो आपको फॉर्म टेन आई ई ए अनिवार्य रूप से भरना होगा। समझ गए आप? मतलब नौकरी पेशा के कोई फर्क नहीं, लेकिन प्रोफेशनल हैं, सीए हैं, डॉक्टर हैं, वकील हैं, और अगर आप नई टैक्स रिजीम नहीं चुनना चाहते, पुरानी के साथ जाना चाहते हैं, तो भाई एक अतिरिक्त फॉर्म भरिए। ग्लोबल मार्केट में सोयाबीन, पाम और सूरजमुखी ऑयल की कीमतों में भारी गिरावट और खाद्य तेल के ऊपर कम कस्टम ड्यूटी की वजह से इंपोर्ट में 18% की बढ़ोतरी देखने को मिली है। हुआ क्या? आयात हुआ तो घरेलू ऑयल निर्माता कंपनियों को नुकसान हुआ। उन्होंने कहा कि आप इस नुकसान से बचाने के लिए पॉलिसी में बदलाव करें, सरकार से ऐसी मांग की। नवंबर 2022 और मई 2023 के बीच खाद्य तेलों का आयात 18% बढ़ा है। एक और जानकारी मिली कि बीते दो साल में पहली बार सरसों और सोयाबीन का भाव एमएसपी के नीचे लुढ़क गया है। ये एक और नई बात सामने आई। सर, कोई टिप्पणी आपकी?
अब नई इनकम टैक्स रिजीम को लेकर अब बदलाव शुरू हो रहे हैं, हैं। अगर आपने आप रिटर्न भरने का समय भी करीब आ रहा है, आपके पास आपके, आपके ऑफिस से आपके सीए के की सूचनाएं आने लगी होंगी, थोड़ा सतर्क रहें, जानकारी करें कि आप नए इनकम टैक्स रिजीम में जाना चाहते हैं तो किस तरीके की ज़रूरतें और आपके प्रोफेशन के हिसाब से, आपके कामकाज के हिसाब से बदले हुए नियम कैसे लागू होते हैं, क्योंकि ये, आ, ये महत्वपूर्ण मौका है जब आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए। Money9 पर हम लगातार इसकी जानकारी आपको दे रहे हैं, नए इनकम टैक्स के रिजीम के बारे में, प्रोफेशनल्स को क्या करना चाहिए, इंडिविजुअल्स को क्या करना चाहिए। Money9 से जुड़े रहें तो आपको इन सारी जानकारियों का के अपडेट मिलते रहेंगे।
तो ये था हमारा आज का money central. अगली मुलाकात आपसे कब होगी? रविवार को सुबह सवा ग्यारह बजे इकोनॉमिकम में। विषय क्या है सर इस बार अर्थात का?
आ, इस बार हम एक, एक थोड़े से अनजाने से विषय को लेकर आपके पास आए हैं, क्योंकि हम, आ, भारत इस समय ऑलमोस्ट सूखे के करीब खड़ा हुआ है, है पानी की कमी है, है और आ, Monsoon कमज़ोर है। ऐसी स्थिति में हम आपको एक ऐसे कारोबार के बारे में बताना चाहते हैं जो पानी का कारोबार है।
पूरी दुनिया में कृषि के आयात निर्यात के साथ एक और कारोबार चल रहा है। वो कारोबार क्या है, पानी का कारोबार कैसे होता है दुनिया में और भारत उस कारोबार में कहाँ खड़ा हुआ है। बेहद दिलचस्प और बेहद अनजाना सा पहलू है दुनिया में कृषि के आयात निर्यात का। इसे देखने के बाद आपको महसूस होगा कि भारत की खेती से में जो हम उगा रहे हैं और जो बेच रहे हैं और जो खरीद रहे हैं, इसमें फ़र्क क्या है। क्या हम इस पानी के कारोबार में आगे हैं या पिछड़ रहे हैं? जरा इस बार के इकोनॉमिकम में इस पर चर्चा हो।
चलिए, तो अब आपसे अगली मुलाकात करेंगे इकोनॉमिकम में और अगला money central आएगा सोमवार को शाम सात बजे। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।